चलिए सभी लोगों को नमस्ते और हम लोग शुरुआत करेंगे। जैसा कि आपको पता है मेरे भाई कि आज हम लोग एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन सभी देखने वाले हैं। आप सभी लोग जुड़ जाइए और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के जो भी क्वेश्चंस होंगे उसके बारे में हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं, हम लोग देखते हैं आज का जो क्वेश्चन हमारे सामने है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो एक क्वेश्चन आपको आपके सामने में दे रखा है, थर्टी नंबर क्वेश्चन जो दे रखा है मेरे भाई, ये क्या कह रहा है कि डीएनए की अगर हम बात करते हैं और डीएनए की अगर बात करते हैं, इसको हम लोग यहाँ पर डीएनए की अगर बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है इसको अंतःपात्र में बनाया गया, यानी कि मेरे भाई लैब में जो इसको बनाया गया, अंतःपात्र में इसको बनाया गया, तो वो किसके द्वारा बनाया गया और उनको नोबेल प्राइज भी दिया गया। क्वेश्चंस यहां से आता है। तो आपको एक चीज ध्यान रखना है कि अगर हम लोग डीएनए की बात करते हैं तो आप सभी लोग जान लीजिए मेरे भाई, अंतःपात्र में किसने बनाया था, कहेंगे आर्थर कॉर्नबर्ग ने बनाया था। आंसर आपका ए हो जाएगा। लेकिन हम यहां पर बताना चाहते हैं कि डीएनए की अगर बात करते हैं, इसको हम लोग डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड के नाम से हम लोग जानते हैं। और ये डीएनए की अगर बात करते हैं मेरे भाई, तो आपको ध्यान रखना है कि इसको लैब में किसने बनाया, तो आपको ध्यान रखना है कि लैब में जो बनाया गया था किसके द्वारा, तो कहेंगे लैब में बनाने वाले साइंटिस्ट हमारे कौन थे, कहेंगे लैब में किसने बनाया, तो कहेंगे लैब में आर्थर कॉर्नबर्ग की हम बात करेंगे। यहां पर किसकी बात करेंगे, तो यहां पर हम लोग आर्थर कॉर्नबर्ग की हम बात करेंगे। तो ये हमारा आर्थर कॉर्नबर्ग की बात करता है, इन्होंने लैब में इसको बनाया। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है मेरे भाई कि डीएनए की, डीएनए का बहुत तरह का क्वेश्चन आपका आता है कि डीएनए का खोज किसने किया, सिंपल ये पूछेगा लैब में किसने बनाया, तो आर्थर कॉर्नबर्ग ने बनाया। और आपको ध्यान रखना है कि इसका खोज किसने किया, तो कहेंगे यहां पर फ्रेडरिक मिशर ने इसका खोज किया था। इसका खोज किसने किया, तो कहेंगे यहां पर फ्रेडरिक मिशर की बात करेंगे, तो इनका खोज फ्रेडरिक मिशर नामक साइंटिस्ट ने किया। साथ ही साथ मेरे भाई डीएनए की संरचना के बारे में अगर आपसे पूछ लेता है कि डीएनए की संरचना जो होती है वो कैसी होती है, तो डीएनए की संरचना आपको ध्यान रखना है कि डबल हेलिक्स होता है। यह कैसा होगा, तो कहेंगे यहां पर हमारा डबल हेलिक्स होता है, इस बात को आप यहां ध्यान रखेंगे। और संरचना का जो, संरचना के बारे में अगर किसी ने बताया मेरे भाई, तो हम कहेंगे वाटसन एंड क्रिक नामक साइंटिस्ट थे। यहां पर वाटसन की बात करते हैं और साथ साथ हमारे यहां पर क्रिक थे। तो वाटसन एंड क्रिक ने डीएनए की संरचना के बारे में बताया कि डीएनए का जो संरचना है हमारा कैसा, तो कहेंगे डबल हेलिक्स होता है, ये ध्यान रखना। दूसरी बात मेरे भाई यहां पर एक चीज और ध्यान रखना है, इस डीएनए से रिलेटेड चूंकि क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है और इनको बनाया गया मेरे भाई तो सिंथेसाइज्ड किया गया, जो कि परखनली में इसको बनाया गया। नल लैब में मेरे भाई, तो लैब में परखनली के अंदर इसको बनाया गया। इसको किसमें, तो कहेंगे यहां पर परखनली में बनाया गया और इसी परखनली को यहां पर अंतःपात्र कह दिया गया। इसी को यहां पर क्या क्या दिया गया, तो कहेंगे यहां पर अंतःपात्र कहते हैं। ये एक परखनली है जिसमें इसको बनाया गया, लेकिन वह किसके द्वारा, तो कहेंगे ऑथर कॉर्नबर्ग के द्वारा बनाया गया। और आपको ध्यान रखना है कि इसके लिए नोबेल प्राइज भी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में इनको दिया गया था। यह भी क्वेश्चन आपका पूछता है कि कॉर्नबर्ग को इसी चीज के लिए लैब में बनाने के लिए बनाने के लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया था। और ये नोबेल प्राइज मेरे भाई कब दिया गया था, ये सब आपके एग्जाम का क्वेश्चन है। क्वेश्चंस मेरे भाई किसी भी तरीके से अगर आ जाएगा तो आपको यहां पर बनाना पड़ेगा। और कहेंगे ये जब दिया गया था तो हम कहेंगे 1959 की हम बात करते हैं, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी की बात करते हैं, उस समय इनको नोबेल प्राइज दिया गया था। लैब में इनको कैसे तैयार किया गया तो कहेंगे लैब में इसको तैयार किया गया था और यहां पर परखनली के अंतर्गत तैयार किया था, जिसको हम लोग डीएनए के नाम से जानते हैं। दूसरी बात मेरे भाई आपको ध्यान रखना है कि डीएनए की संरचना के बारे में अगर आपसे पूछ लेता है तो डीएनए की संरचना डबल हेलिक्स किसने, तो हम कहेंगे ये किसने बताया, तो कहेंगे यहां पर हम वाटसन एंड क्रिक ने बताया। और इसका खोज किसने किया, तो कहेंगे फ्रेडरिक मिशर ने किया था। ये तीनों अलग अलग फ्रेम के क्वेश्चंस होते हैं और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आता है मेरे भाई, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और अगर डीएनए की बात अगर करते हैं, अगर ये डबल हेलिक्स होती है तो ये कैसी होगी, तो डबल हेलिक्स कहने का मतलब हमारा क्या होगा, हम कहेंगे डबल हेलिक्स हमारा कुछ इस तरह से होता है। इसको अगर हम लोग देखेंगे तो एक्चुअली में डीएनए की अगर हम बात करते हैं उसकी जो संरचना होती है, ये चीज भी आपको मेरे भाई यहां पर ध्यान रखना है। डबल हेलिक्स कहने का मतलब इसमें दो धागे से मिलकर किस तरह से हमारा ये फॉर्मेशन हुआ। चलो इसको थोड़ा सा हम दिखाना चाहते हैं, एक्चुअली में ये आपको कैसा दिखता है, ये कहीं ना कहीं मेरे भाई इस तरह से आपको दिखता है। यहां पर इस तरह से हम यहां पर इसको, ओहो, यहां पर इस तरह से हम लोग इसको देख सकते हैं कि ये हमारा डबल हेलिक्स टाइप का ये हमारा होता है। एक तो धागा ये हो गया, दूसरे धागा की अगर बात करेंगे तो दूसरा धागा कुछ इस तरह से हमारा ये होता है, इसकी बात करते हैं। और इसी में आपको ध्यान रखना कि ये डबल हेलिक्स इसलिए है मेरे भाई क्योंकि दो गो हेलिक्स हमारा बनता है, एक तो ये लाल वाला और एक हमारा ब्लैक वाला, और ये डबल हेलिक्स का निर्माण करता है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखना है कि जब डबल हेलिक्स बनता है तो इसमें बीच बीच में आप देखिए कि ये धागा एक दूसरे को जहां पर क्रॉस किया है, जहां पर यह धागा एक दूसरे को क्रॉस करता है, उस क्रॉसिंग वाले पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं मेरे भाई, तो नोड कहते हैं। तो यहां पर हमारा क्या तो कहेंगे, इसको हम लोग नोड कह देते हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे, यहां पर इसको नोड कहेंगे। कई बार तो क्वेश्चन ये भी देखने को मिला है कि आपको यह भी ध्यान रखना मेरे भाई कि ये जो नोड हमारा ये नोड है, इस नोड से एक नोड से दूसरे नोड के बीच में कितनी दूरी होती है, ये बात आपको बताना है मेरे भाई। ये कितना होगा, 34 एंगस्ट्रम के बराबर होता है। आपको ध्यान रखना है एक नोड से दूसरे नोड के बीच की जो दूरी होगी वह कितना होगा, तो यहां पर 34 एंगस्ट्रम होता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात हम आपसे बताना चाहते हैं कि इसके अंदर डीएनए के अंदर हमारा जो बॉन्डिंग होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। आपको ध्यान रखना है कि डीएनए के अंदर जो बॉन्डिंग होती है इसमें कैसी बॉन्डिंग होगी, तो आपको ध्यान रखना है इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। ये क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है। इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है और हाइड्रोजन बॉन्ड मेरे भाई काफी वीक होता है, और ये हाइड्रोजन बॉन्ड जो बनाया गया है वह किसके किसके बीच में बनेगा, तो ये एडेनिन थाइमिन के बीच में बनेगा, साइटोसिन ग्वानिन के बीच में बनेगा, और ये कंप्लीट अल्टरनेट में हमारा होगा। तो एक जगह हमारा डबल बॉन्ड बनेगा और दूसरे जगह की अगर हम बात करते हैं तो हमारा यहां पर ट्रिपल बॉन्ड यहां पर बनता है। तो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड हमारा बनता है। लेकिन आपको ध्यान रखना है क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि एडेनिन और थाइमिन के बीच में जो बॉन्ड बनेगा हाइड्रोजन बॉन्ड, ये आपका डबल बॉन्ड होता है। साइटोसिन और ग्वानिन की अगर हम बात करते हैं इसके बीच में जो बॉन्ड बनता है मेरे भाई ट्रिपल बॉन्ड बनेगा।
तो एडेनिन और थाइमिन के बीच में डबल बॉन्ड, साइटोसिन और ग्वानिन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आपका बनता है, और इसी तरीके से अल्टरनेट में ये बॉन्डिंग होती है। ये सारी बातें आपको एकदम ध्यान में रखना है। अब यहां पर बात आती है कि चलो आर्थर कॉर्नबर्ग के बारे में हम लोगों ने जान लिया कि लैब में डीएनए को बनाया गया और ये कब बनाया गया, तो हम कहेंगे ये 1959 की बात है, तब उनको नोबेल प्राइज भी उस समय दिया गया था और ये परखनली में बनाया था, परखनली को अंतःपात्र कहते हैं। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है कि इस रॉबर्ट हुक की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि ये सब फेमस क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते रहता है, तो रॉबर्ट हुक ने किसका खोज किया था, तो कहेंगे इन्होंने सेल का खोज किया था। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो सेल का अगर कोई खोज किया था तो वो रॉबर्ट हुक नामक साइंटिस्ट ने किया था, और रॉबर्ट हुक ने सेल का खोज किया तो सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस का खोज किसने किया था, रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। आगे मेरे भाई एडवर्ड जेनर की अगर हम बात करते हैं, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है बायोलॉजी का, ये फेमस क्वेश्चन है। और एडवर्ड जेनर को हम लोग फादर, फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी कहते हैं, या फिर हम लोग वैक्सीनेशन, फादर ऑफ वैक्सीनेशन के नाम से हम लोग जानते हैं, क्योंकि इन्होंने चेचक का टीका डेवलप किया था, याद रखेंगे। इन्होंने किसका टीका, तो हम कहेंगे यहां पर चेचक का टीका जो बनाया था वो किसने बनाया था, कहेंगे चेचक का जो टीका बनाया था मेरे भाई यहां पर कौन, तो कहेंगे चेचक का टीका यहां पर हम कहेंगे, यहां पर एडवर्ड जेनर की बात करेंगे, इसलिए एडवर्ड जेनर को फादर ऑफ वैक्सीनेशन के नाम से हम लोग जानते हैं। इसको हम लोग क्या कहेंगे, तो यहां पर फादर ऑफ वैक्सीनेशन के नाम से जानते हैं। ये सारी बात आपको यहां पर ध्यान रखनी होगी। एक एक मेरे भाई क्वेश्चंस आपके एग्जाम का क्वेश्चंस है, और इस तरीके से अगर इस क्वेश्चन के अगर आंसर करेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शंस ए जो होंगे वो हमारे करेक्ट हो जाएंगे। आप सभी लोग मेरे भाई ध्यान दीजिए और सबसे पहले सेशन को लाइक करिए। इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए और कहेंगे परखनली में जो बनाया था डीएनए को आर्थर कॉर्नबर्ग था। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, सारे पॉइंट्स को ध्यान रखना। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन मेरे भाई दे रखा और ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आता है बायोलॉजी में। कह रहा कि निम्न में से किस समूह के जीवों का, निम्न में से किस समूह के जीवों का यहां पर बोल दिया गया है कि डूबने से हुई मौत का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई पानी में डूब जाता है कि उसकी मौत डूबने से हुई है, वो कैसे पता चलेगा? तो डूबने से हुई मौत का पता लगाने के लिए वह डायमेट पर, डायटम की अगर हम बात करते हैं, डायटम हमारा सवाल है, ये डायटम की अगर हम बात करते हैं ये एक प्रकार का हमारा सवाल होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ये हमारा क्या तो कहेंगे, ये एक प्रकार का हमारा सवाल होता है, ये एक प्रकार का क्या तो कहेंगे, एक प्रकार का यहां पर सवाल माना जाता है, इसको डायटम के नाम से हम लोग जानते हैं। ये एक प्रकार का क्या तो कहेंगे यहां पर हमारा सवाल होता है जो पानी के अंदर होता है मेरे भाई। और यही डायटम क्या होते हैं, जब आदमी कोई डूबता है तो उसके सांस में, उसके फेफड़े में, उसके लंग्स में ये डायटम के छोटे छोटे टुकड़े चले जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर ये डायटम जो हमारा सवाल है, यही मेरे भाई क्या होगा, जब आदमी डूबता है तो उस समय उसके लंग्स में जाकर के फंस जाता है। ये कहां पर, ये, ये लंग्स में मेरे भाई यहां पर फंस जाता है। और फिर जब पता लगाया जाता है कि उसकी मौत कैसी हुई है तो यही डायटम को देखा जाता है उसके लंग्स में, और तब हम कहते हैं कि उसकी मौत डूबने से हुई है। दूसरी बात आपको ध्यान रखना, ये जो डायटम यहां पर आपको दे रखा है, ये जितने भी समुद्री मछली वगैरह होते हैं, वो समुद्री मछली या फिर मछली के जितने भी हमारे पानी के अंदर मछली रहते हैं उस मछली का सबसे प्रिय भोजन माना जाता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो डायटम एक बात और ध्यान रखिएगा, ये मछली का प्रिय भोजन भी कहलाता है। क्वेश्चन पूछा गया का है कि तो ये मछली का प्रिय भोजन होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। क्योंकि ये शैवाल है तो हम कहेंगे ये मछली का प्रिय भोजन भी कहलाता है। तो इस क्वेश्चन के अगर आंसर करेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा यहां पर सी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने के लिए ये अहम होता है, डायमीटर की बात करते हैं। दूसरी बात आपको ध्यान रखना मेरे भाई, अगर हम लाइकेन की बात अगर करते हैं तो ये जो हमारा लाइकेन होता है, इसको हम लोग लाइकेन ही बोलते हैं हिंदी में भी, आपको एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, ये लाइकेन मेरे भाई यहां पर बायो इंडिकेटर होता है, इसको हम लोग बायो इंडिकेटर के नाम से जानते हैं। और जो बायो इंडिकेटर होता है इसको हम लोग क्या कहेंगे, तो इसको हम लोग यहां पर जैव सूचक के नाम से जानते हैं। ये एक्चुअली में हमारा जैव सूचक होता है और बायो इंडिकेटर हम लोग इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि इसका ग्रोथ वहां होता है जहां पर पॉल्यूशन कम होता है। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है कि अगर हम बात करते हैं लाइकेन की, अगर बात करते हैं ये कौन से पॉल्यूशन का मेरे भाई यहां पर ये किस पॉल्यूशन को ये इंडिकेट करता है, तो आप याद रखना सल्फर डाइऑक्साइड के पॉल्यूशन को क्या करता है, SO2 पॉल्यूशन की अगर हम बात करते हैं, SO2 पॉल्यूशन की अगर हम बात करते हैं, ये इसको इंडिकेट करता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरी बात आपको ध्यान रखना मेरे भाई कि लाइकेन हमारा क्या है कि ये शैवाल और कवक का सम्मिलित रूप माना जाता है। इसको हम लोग क्या कहेंगे, तो यहां पर शैवाल की बात कर लीजिए, शैवाल और कवक का सम्मिलित रूप हमारा होता है। ये शैवाल और कवक का जो सम्मिलित रूप हमारा होगा, शैवाल और कवक का जो सम्मिलित रूप हमारा होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, तो उसी को हम लोग यहां पर डायटम के नाम से, उसी को हम लोग यहां पर लाइकेन कहते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो लाइकेन हमारा शैवाल और कवक का सम्मिलित रूप भी माना जाता है और ये एक जैव सूचक है, बायो इंडिकेटर है। और हम कहेंगे SO2 पॉल्यूशन को हम कहेंगे यहां पर जहां पर SO2 pollution, sulphur dioxide का पॉल्यूशन ज्यादा होगा वहां पर लाइकेन का ग्रोथ नहीं होता है। इसी के इंडिकेशंस के लिए हम कहेंगे यहां पर लाइकेन की बात हम लोग करते हैं। और दूसरी बात आपको ध्यान रखना है यहां पर, जैसे लाइकेन की हम बात करते हैं, जहां पर मेरे भाई लाइकेन के ग्रोथ की अगर हम बात करते हैं, इसके ग्रोथ की अगर हम बात करते हैं, इसका ग्रोथ की अगर बात करते हैं, इसका ग्रोथ अगर होगा, हम कहेंगे ग्रोथ वहां होगा जहां पॉल्यूशन कम होता है। जहां क्या होगा तो कहेंगे जहां पर पॉल्यूशन की हम बात करते हैं, जहां पॉल्यूशन क्या होगा तो कहेंगे जहां पॉल्यूशन कम होता है, जहां पॉल्यूशन कम होता है वहां पर इसका ग्रोथ होता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, वहां पर बहुत तेज गति से इसका ग्रोथ होता है। दूसरी बात मेरे भाई, अगर प्रोटोजोआ की बात करते हैं तो बहुत सारे प्रोटोजोआ के बारे में आपने पढ़ा होगा, आपने जाना होगा। अगर हम लोग प्रोटोजोआ की अगर बात कर लेते हैं तो ये प्रोटोजोअल डिजीज भी बहुत सारा होता है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं, हमारे पास प्लाज्मोडियम भी प्रोटोजोआ होता है। बहुत तरह के प्रोटोजोआ आपके सामने आएंगे। आप कहेंगे मेरे भाई जैसे कि स्लीपिंग सिकनेस किसी को होता है वो भी प्रोटोजोअल डिजीज होता है। तो प्रोटोजोअल डिजीज अलग अलग होते हैं, जैसे प्लाज्मोडियम भी हमारा क्या, तो कहेंगे यहां पर प्रोटोजोआ है।
अगर इस प्लाज्मोडियम की अगर हम बात करते हैं तो ये भी प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ है और इसी प्लाज्मोडियम से मलेरिया होता है, इस बात को आप जानते भी होंगे। इसी प्लाज्मोडियम से क्या होता है कि मलेरिया भी होता है, ये बात आपको पता होगा। वैसे इस क्वेश्चन के अगर आंसर करेंगे तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा मेरे भाई। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन मेरे भाई यहां पर देखेंगे कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो। बीपीएससी डेरे में अब तो पांच चांस हो गया है, अरे जितने भी चांस हो गए एक चांस में आपको लेकर के नौकरी निकल लेना है, पांच चांस का इंतजार करोगे। अभी एक लाख साठ हजार वैकेंसी आ रहा है और एक लाख साठ हजार वैकेंसी आमने सामने से गुजर जाएगा, पता नहीं चलेगा। लेकिन जो लोग तैयारी एकदम निस्वार्थ भाव, जो लोग तैयारी अपने फीलिंग के साथ करेंगे, जो लोग तैयारी दिल से करेंगे, जो लोग तैयारी मन से करेंगे, जो लोग सब्जेक्ट को समझ के करेंगे, उनकी एक्यूरेसी, उनके मार्क्स श्योर बढ़ करके आएंगे, इसमें कहीं से कोई दोमत नहीं है। अब जो लोग चाहेंगे कि हवा फायरिंग करके हम मार्क्स बढ़ा लें, वो ऐसा संभव नहीं है। हम आपको कुछ चीज मेरे भाई हम बताना चाहेंगे, अगर आपको लगता है कि साइंस आपका वीक है, अभी भी आपके पास मौका है, आप बेहतर कर सकते हैं, तरीका आपके पास पता होना चाहिए। हम आपको ये मान के चलिए कि अगर आपको 70-80 नंबर तक, अगर आपका 80 नंबर नाइन टेंथ वाले स्टूडेंट को अगर पूछता है, 88 नंबर तक साइंस पूछता है, क्योंकि 80 नंबर उसका पेपर का और 8 नंबर कॉमन पेपर का हो जाता है, तो वैसी परिस्थिति में मेरे भाई मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अपने मार्क्स को आप इंप्रूव करोगे, टेस्ट क्वेश्चन बना करके 50-60 नंबर ले आओगे, लेकिन 80 में 80 कन्वर्ट करना, 88 में 88 कन्वर्ट करना, तभी यह पॉसिबल हो सकता है जब आप कंसेप्चुअली अगर पढ़ते हैं किसी भी चीज को, चाहे आप फिजिक्स की बात करें, चाहे आप केमिस्ट्री की बात करें, चाहे आप मेरे भाई बायोलॉजी की बात करते हैं, तो एक एक चीज को आपको बारीकी से पढ़ना पड़ेगा, फिर क्वेश्चंस लगाते रहना पड़ेगा और क्वेश्चंस भी लगाते रहना और आपको थ्योरी भी पढ़ना है। और इस तरह के कॉम्बिनेशन अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आपकी तैयारी बेहतर होगी। क्योंकि अभी आपके पास अगर कोई टीआरई फोर की तैयारी करने वाले जो स्टूडेंट होंगे, आपके पास अच्छा खासा अभी भी समय है, क्योंकि अक्टूबर नवंबर से पहले एग्जाम नहीं होना है। वैसे शेड्यूल आपका अगस्त का था, लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन और किसी भी चीज के बारे में पता नहीं है। जब तक टीआरई थ्री का रिजल्ट जारी नहीं होता है तब तक नोटिफिकेशन वगैरह की आप संभावना यहां पर व्यक्त नहीं कर सकते हैं। तो अभी यही हम कह सकते हैं कि वैकेंसी आपका एक लाख साठ हजार प्लस की वैकेंसी जो है टीआरई फोर का, वो आपका अक्टूबर नवंबर में होगा और आपके पास चार पांच महीने का भी, भी समय है कि तीन चार महीने में अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। अगर जिस किसी को भी अगर लगता है कि साइंस में आप वीक हैं, साइंस में आपको दिक्कत हो रही है, आप साइंस को नहीं समझ पा रहे हो, तो मेरे भाई मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक चीज हम आपको बताना चाहते हैं, एक बैच हम साइंस के लिए दिए हैं और ये अखंड ज्योति बैच करके हमने यहां पर दिया है। आपको हम बताना चाहते हैं मेरे भाई, ये अखंड ज्योति बैच, इसमें बहुत सारे बच्चे एनरोल हो चुके हैं और ये तीन अगस्त से हमारा ये बैच आ रहा है। ये कब आ रहा है? तो तीन अगस्त से ये बैच हमारा आ रहा है और अखंड ज्योति बैच ये कंप्लीट ऑनलाइन मोड में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें कोई ऑफलाइन ऑनलाइन का झंझट नहीं है, ये कंप्लीट रूप से आपका कंप्लीट ऑनलाइन मोड में ये क्लासेस आपको हम पढ़ाएंगे। कंप्लीट ऑनलाइन मोड में ये क्लासेस आपकी चलेगी और कंप्लीट ऑनलाइन मोड में ये जो क्लासेस हम आपका प्रोवाइड करेंगे, इसमें हम आपको क्या क्या कर रहे हैं आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला, अगर किसी को भी लगता है कि अखंड ज्योति बैच हमको करना है तो आप अगर साइंस में अगर थोड़ा भी अगर डर लग रहा है, आप श्योर कर लीजिएगा, क्योंकि इस साइंस में हम यहां पर अखंड ज्योति बैच में इस थ्योरी के साथ साथ हम आपको यहां पर एमसीक्यूज भी हम देंगे, और ये एमसीक्यूज हम आपको वही देंगे जो चैप्टर वाइज आपका होना है। अगर आप फिजिक्स में वीक हैं, अगर आप केमिस्ट्री में वीक हैं, अगर आप बायोलॉजी में वीक हैं, हमारी कोशिश यही रहेगी कि थ्योरी के साथ साथ क्वेश्चंस भी करवाएंगे। इसके बोर्ड पीडीएफ से लेकर के स्टडी मटेरियल से लेकर के हर चीज चीज लेकर के हम आपको पूरी तरीके से लैस कर देंगे। आपको लगेगा कि थ्योरी भी हमें आ रहा है, और थ्योरी पर बढ़िएगा, लगातार टेस्ट वेस्ट आपका चलता रहेगा। हम आपको पूरे के पूरे तौर पर प्रैक्टिस में रखेंगे, और जिसमें आपके पास चार महीने का समय लगभग है, तीन चार महीने का, अपने आप को बहुत अच्छी स्थिति में आप पा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि अखंड ज्योति बैच करना चाहिए तो आप साइंस का कर सकते हैं, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की अगर हम बात करते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ये मेरे द्वारा ये बैच दिया गया है। आप देखिएगा platform by Navin Kumar Singh application पर यह मिलेगा। आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, आप साइंस को बेहतर करना चाहते हो, अपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को बेहतर करना चाहते हो, अपने थ्योरी एमसीक्यू साथ आप अगर कम कंप्लीट करना चाहते हो चैप्टर वाइज, तो मेरे बैच ये बैच हमारा तीन अगस्त से आ रहा है। आप सभी लोग जाएंगे platform by Navin Kumar Singh application पर, आप सर्च करेंगे आपको ये बैच दिखाई दे देगा। इसमें कंप्लीट ऑनलाइन मोड में हम सबसे पहले आपको बता देना चाहते हैं, इसमें कंप्लीट हमने इस बार क्या किया है, तो इसमें एनसीईआरटी थ्योरी हमने इसको मेंशन किया, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। कंप्लीट एनसीईआरटी थ्योरी को हमने रखा है। और दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसमें चैप्टर वाइज आपके क्वेश्चंस भी होते रहेंगे। इसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी आपका होगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। इसमें आपका चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी इसमें करा दिया जाएगा, इसमें चैप्टर वाइज आपके एमसीक्यूज भी होंगे, तो चैप्टर वाइज एमसीक्यूज भी होगा। साथ ही साथ आपको यहां पर स्टडी मटेरियल पूरे के पूरे अच्छे तरीके से आपको मिलेंगे, क्योंकि ये हमारे देखरेख में सारी चीजें की जा रही है, तो हम पूरे तरीके से आपको हर चीज प्रोवाइड करेंगे। और साथ ही साथ मेरे भाई आपको हम बोर्ड पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे, ताकि आपको पढ़ने में समझने में कोई दिक्कत नहीं हो और आप यहां पर अपने साइंस को बेहतर कर सकते हो। चूंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको बाद में पता चलता है कि हमें क्या करना है। अगर मेरे भाई ऑफलाइन क्लासेस अगर किसी को करना है तो ऑफलाइन की क्लासेस हमारी चल रही है, तीन से लेकर के पांच बजे के बीच में साइंस की क्लासेस, और पांच बजे से लेकर के सात बजे के बीच में आपका मैथ की क्लासेस होगी। साइंस और मैथ का कंबाइंड क्लासेस, साइंस और मैथ अलग अलग भी आपकी क्लासेस ऑफलाइन मोड में भी ये क्लासेस हमारे यहां स्टार्ट हुई है। लेकिन अगर कंप्लीट, अगर आप दूर दूर के रहने वाले हैं, अगर आपको कंप्लीट ऑनलाइन अगर करना है तो आप याद रखिएगा इसी अखंड ज्योति बैच की हम बात कर रहे हैं, ये तीन अगस्त से मेरे भाई स्टार्ट हो जाएगा। बहुत ही मिनिमम फीस में रखा गया है। आप इसकी क्वालिटी कंटेंट और इसमें मेहनत को देख करके आप कहोगे कि सर बहुत ही मिनिमम है और बहुत ही मिनिमम फीस में हम ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। साइंस दिक्कत है तो आप दूर कर लीजिए। इसके साथ साथ हम अलग से मेरे भाई मिसलेनियस एमसीक्यूज भी आपके लिए लेकर के आएंगे, जिसमें आपकी बेहतर तैयारी कराने का हम कोशिश करेंगे।
और आपका कोई फाउंडेशन क्लास है सर साइंस का, सनायरा फाउंडेशन क्लासेस के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो फाउंडेशन क्लासेस साइंस के लिए ऑनलाइन मोड में आप इससे जुड़ सकते हैं और आपको यहां से बेहतर कंटेंट मिलेंगे, आप इसमें बेहतर कंटेंट को ले सकते हैं। अखंड ज्योति बैच में ये चीज दिया जा रहा है। साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी तीनों पोर्शंस आपको कराए जाएंगे और बेहतर तरीके से कराए। फी बहुत मिनिमम है, फी के लिए आपको नहीं सोचना पड़ेगा। आप देख करके कहेंगे सर बहुत मिनिमम फीस है, इतना मिनिमम फीस है कि आप सोच नहीं सकते हैं। आप वही समझिए कि गुरु दक्षिणा या फिर हमारे यहाँ की टीम का जो काम होता है, जो लोग मेहनत करते हैं वो अपने मेहनत का ही खर्चा आपसे ले रहे हैं और इसमें बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन कंसेप्ट ही कंसेप्ट है। आप देखे होंगे कि इस बार भी हमने पढ़ाया था टीआरई थ्री में भी हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन जो है मेरे भाई पढ़ाए हुए नोट से थे। वो भले ही आप अगर आप कंसेप्चुअली अगर मजबूत नहीं थे, हो सकता है कि आप कंसेप्चुअली वीक होंगे, आपका बेसिक थोड़ा सा वीक होगा तो आपके मार्क्स थोड़े कम आए होंगे, लेकिन जो बच्चे अच्छे से पढ़े होंगे, जिनका थोड़ा भी बेसिक बढ़िया होगा, वो लोग अच्छे से स्कोर किए हैं। अगर आप स्कोर करने में चूक गए, आपको लगता है कि स्कोर इस बार करना है, तो आप सभी लोग मेरे भाई तैयार हो जाइए, आपके लिए अखंड ज्योति बैच जो है आपको बहुत कुछ दे करके जाएगा। और इसके साथ साथ हम अलग से एमसीक्यूज भी लेकर के आएंगे और उस एमसीक्यूज में हम आपको कंप्लीट आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का कंप्लीट उसमें हम मिसलेनियस क्वेश्चंस को रखेंगे, ताकि आपको दोनों तरह से हम तैयार कर दें, ताकि आप एग्जाम में बहुत अच्छा कर पाए। हाँ, दोनों तरह का बैचेज मिल रहा है, दोनों तरह के बैचेज आप ले सकते हैं। आपको platform by Navin Kumar Singh application पर मिल जाएगा, आप वहां जाकर के सर्च कीजिएगा, बैचेज आपको दिखाई दे देंगे। लेकिन ये कंप्लीट आपका ऑनलाइन, इस बात को मैं बता देना चाहता हूं, कंप्लीट ऑनलाइन के मोड में आपका चलेगा। चलो हम लोग यहां पर बात करते हैं दुई, यहां पर द्विनिषेचन की बात करेंगे, जिसको हम लोग डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अब देखो डबल फर्टिलाइजेशन में होता क्या है, इस बात को समझना बहुत जरूरी है मेरे भाई। और ये क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूं। अगर मेरे भाई फर्टिलाइजेशन की अगर बात करेगा तो इसमें दो गो नर युग्मक ले लिया। फर्टिलाइजेशन जब कभी भी होगा तो मेल और फीमेल यानी स्पर्म और ओवम के बीच में ही फर्टिलाइजेशन होगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। पहला ऑप्शन तो मेरे भाई आप ऐसे ही छाड़ दोगे, क्योंकि फर्टिलिटी की बात कर रहा है, फर्टिलाइजेशन की बात कर रहा है, इसमें मेल गैमेट्स और फीमेल गैमेट्स दोनों भाग लेंगे, लेकिन यहां दोनों के दोनों मेल गैमेट्स की बात कर रहा तो जी हमारा ऑप्शन छट गया। आगे बात करते हैं, यहां पर अंडकोशा की बात करते हैं। अंडकोशा से मेरे भाई क्या निकलता है, कहेंगे स्पर्म निकलता है, और स्पर्म की अगर हम बात करते हैं अंडकोश से ही निकलता है, और जिसमें आप यहां पर कहेंगे कि दो दो नर युग्मक की बात कर रहा है मेरे भाई, नर युग्मक दो की बात नहीं करेंगे, यहां पर एक मेल और एक फीमेल हमारे सामने आएगा और मेल और फीमेल की हम बात करेंगे, तो यह भी ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। आगे चलते मेरे भाई अगला ऑप्शन हम लोग यहां पर देखते हैं। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी अगर खत्म हो गया, ऑप्शंस एलिमिनेशन करने की कोशिश कीजिए। जब तक चारों ऑप्शंस के बारे में आपको डिटेल पता नहीं रहेगा तब तक आप ऑप्शंस नहीं छांट पाओगे। इसलिए आपकी तैयारी मेरे भाई तभी बेहतर हो पाएगी जब आप बेहतर तरीके से हर चीज को पढ़ करके जाएंगे।
हाँ, किसी भी चीज के लिए आप कर सकते हैं। अर्चना जी, अगर आपको लगता है कि हमको बिहार पुलिस के लिए करना है, अगर आपको लगता है कि हमको एसआई के लिए करना है, अगर आपको लगता है कि हमको रेलवे के लिए करना है, अगर आपको लगता है कि हमको बीपीएससी शिक्षक भर्ती के लिए करना है, तो आप सभी लोग जुड़ करके अखंड ज्योति बैच से अपने साइंस को बेहतर कर लीजिए। हम आपकी सेवा में हमेशा खड़े रहेंगे, चाहे क्वेश्चंस के माध्यम से, थ्योरी के माध्यम से, हर एक चीज के माध्यम से हम आपके लिए पूरी तरीके से मेरे भाई हम तैयार हैं और हम आपको कम समय में बेहतर क्वालिटी, बेहतर कंटेंट के साथ आसानी से तैयारी करवा देंगे। आपको लगेगा यही कंटेंट और यही क्वालिटी हमें चाहिए थी और हम बहुत ही लिमिटेड टाइम में हम आपको कोर्स को कंप्लीट करेंगे। ये कोर्स मेरे भाई दो ढाई महीने का कोर्स हमने दिया है और दो ढाई महीने में आपकी थ्योरी के साथ साथ हर चीज हम आपको कवर करके आपको पूरी तरीके से देंगे। आप सभी लोग अगर तैयार हैं तो कर, जरूर कर लीजिएगा, नहीं तो फिर बाद में मेरे भाई सोचने से कुछ नहीं होता, समय निकलता चला जाएगा। आगे बात करते हैं, यहां पर डबल फर्टिलाइजेशन की अगर बात करते हैं तो एक नर युग्मक की बात कही गई है और नर युग्मक का अंडकोशा से और दूसरे तथा दूसरे की बात कर रहा, दूसरे का द्वितीय केंद्रक की बात कही गई है। तो मेरे भाई दूसरी द्वितीय केंद्रक की अगर बात कही गई है, इसका मतलब यहां पर ओवम की बात कही गई है। यहां पर किसकी बात कही गई? तो यहां पर ओवम की बात कही गई है, यानी एग की बात कही है, अंडाशय की बात कही गई, यहां पर एग की बात कही गई है। तो द्वितीय केंद्रक कहने का मतलब है कि ओवम में मेरे भाई दो गो केंद्रक होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो एक नर युग्मक का अंडकोशा से और दूसरा द्वितीय केंद्रक का जो ओवम होता है, इन दोनों के मिलने से क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और एक नर युग्मक का जो स्पर्म है और फीमेल का जो ओवम है वो कितने घंटे तक फर्टिलाइज कर सकता है? बहत्तर घंटे तक का ड्यूरेशन होता है, या एक से दो दिन तक आप कह सकते हैं कि वो फर्टिलाइज कर सकता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो यही ऑप्शन हमारा सी ऑप्शन यहां पे राइट हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं मेरे भाई, और अगले क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। हरे पेड़ पौधे की बात कही गई है और हरे पेड़ पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो होती है वो आपसे पूछी गई है। एक बात आप जान लीजिए कि जब कभी भी फोटोसिंथेसिस की बात होती है, जब कभी भी मेरे भाई प्रकाश संश्लेषण की बात होती है, हम सभी लोग के जहन में एक ही चीज आता है कि सर अगर प्रकाश संश्लेषण की अगर हम बात करेंगे तो ये जो प्रकाश संश्लेषण होगा ये हमारे प्लांट्स में होता है। ये कहां पर होगा? तो हम कहेंगे यहां पर हमारे प्लांट्स में होता है। और प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या-क्या चीज की जरूरत पड़ती है वो भी चीज आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो प्रकाश संश्लेषण जब कभी भी हमारे प्लांट के अंतर्गत होंगे तो इनको क्या-क्या चीज चाहिए मेरे भाई? तो हम कहेंगे प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए। क्या चाहिए? तो हम कहेंगे यहां पर पानी की मात्रा यानी कि H2O चाहिए। और क्या चाहिए? तो हम कहेंगे यहां पर सनलाइट चाहिए। एक एक चीज मेरे भाई आपको क्लियर होना चाहिए, सूरज की प्रकाश चाहिए। और साथ ही साथ हम कहेंगे यहां पर क्लोरोफिल भी हमें चाहिए, क्लोरोफिल भी होना चाहिए। और जितने भी हरे पेड़ पौधे होते हैं सभी में क्लोरोफिल मौजूद होता है और ये क्लोरोफिल, क्लोरोफिल के अंदर मैग्नीशियम धातु प्रेजेंट होता है। एक एक लाइन मेरे भाई आपको रटा रहना चाहिए, क्वेश्चन आपका बारीकी से पूछता है। ये क्लोरोफिल के अंदर ऐसी प्रॉपर्टी होती है मेरे भाई, ये क्या करता है? तो कहेंगे ये हमारे सूरज के प्रकाश को अवशोषित करने का काम करता है और अवशोषण करा करके एक रिएक्शन तैयार करता है जिससे हम प्लांट का कहते हैं कि भोजन तैयार होता है। अगर कंप्लीट इसके रिएक्शंस को अगर जानना चाहते हैं तो आपको रिएक्शंस मेरे भाई एकदम याद कर लेना है कि कार्बन डाइऑक्साइड हमारा यहां पर है, प्लांट में क्या होगा तो पानी की मात्रा होती है और इससे हमारा क्या होगा, कहेंगे यहां पर हमारा सनलाइट के प्रेजेंस में ये रिएक्शंस करेगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अगर सनलाइट के प्रेजेंस में ये रिएक्शंस करता है तो इससे बनने के बाद हमारा जो बनेगा उत्पाद वो C six H twelve O six का निर्माण करेगा। और साथ ही साथ मेरे भाई जब कभी भी रिएक्शन हमारा करेगा फोटोसिंथेसिस का, तो यहां से हम कहेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड लेगा और ऑक्सीजन छोड़ेगा, लेकिन कितने मोल ऑक्सीजन के, तो कहेंगे छह मोल ऑक्सीजन के यहां से बाहर निकलेंगे और हमारा कुछ जल की मात्रा यहां से वाष्पित हो जाएगी, तो हम कहेंगे सिक्स एच टू हमारा हो जाएगा। अब ऐसी परिस्थिति में आपको ध्यान रखना है, अगर बैलेंस करना तो छह कार्बन यहां पर है, इधर तो कार्बन है नहीं, यहां छह कार्बन है तो हम कहेंगे इधर भी हमारा छह कार्बन होना चाहिए, इसलिए छह से गुना करेंगे तो छह कार्बन हमारा हो गया। अब हाइड्रोजन के साथ अगर करेंगे तो यहां पर बारह हाइड्रोजन होगा। बहुत सारे बुक में मेरे भाई यहां पर सिक्स हाइड्रोजन एच टू ओ दे रखा, वो आपका रॉन्ग दे रखा है, इसलिए आप इस चीज को ध्यान रखेंगे। यहां पर आपका बारह एच टू ओ होता है और ये सिक्स सीओ टू होगा और ये कंप्लीट बैलेंस इक्वेशंस है। हमने क्या देखा मेरे भाई, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, क्या छोड़ा तो कहेंगे ऑक्साइड्स, हमें ऑक्सीजन हमें से मिला। इसका मतलब है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या होगा, कहेंगे यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेगा, सीओ टू लेगा और क्या छोड़ेगा मेरे भाई, तो सीओ टू लेगा और O2 को क्या करता, तो कहेंगे यहां पर बाहर करता, O2 को बाहर करेगा। तो ये लेगा फोटोसिंथेसिस के अंदर हमारे प्लांट क्या करते हैं, कहेंगे CO2 लेगा और O2 को बाहर करता है। और दूसरी बात आपको ध्यान रखना कि ये क्रियाएं जो होती है ये दिन में होती है, ये डे टाइम में होता है, दिन में होता है। ये कब होगा मेरे भाई, तो ये हमारा डे टाइम में होता है, यानी कि दिन में होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक श्वसन की भी क्रिया करते हैं, यहां पर श्वसन की भी क्रिया होती है और श्वसन की क्रिया हम कहेंगे कब होगा, तो वो रात में होता है। इसलिए प्लांट वगैरह जो श्वसन की क्रिया करता है वो कब करता है मेरे भाई, तो आपको ध्यान रखना है कि प्लांट अगर श्वसन की क्रिया करता है तो वो आपका रात में करता है, वो ऑक्सीजन लेगा रात में, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। इसलिए पौधे के नीचे, प्लांट के नीचे, पौधे के नीचे, हरे पेड़ पौधे के नीचे रात में नहीं सोना चाहिए, क्योंकि वो क्या करता, ऑक्सीजन मेरे भाई लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा और हमारे लिए कार्बन डाइऑक्साइड हार्मफुल माना जाता है। तो अगर आपसे बोला गया मेरे भाई कि हरे पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण क्रिया अगर करते हैं तो उनको क्या क्या चीज की जरूरत पड़ेगी, तो मेरे भाई वो क्या करेगा, प्रकाश संश्लेषण क्रिया करेगा तो फोटोसिंथेसिस में CO2 लेगा, CO2 लेगा, O2 छोड़ेगा। इसका मतलब है हम कि कार्बन डाइऑक्साइड लेना, ऑक्सीजन छोड़ना, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अब इसी का जस्ट उल्टा, ऑक्सीजन लेगा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा, तो वो कौन होगा, तो ऑक्सीजन का लेना, कार्बन डाइऑक्साइड का छोड़ना, ये प्लांट में मेरे भाई यहां पर श्वसन की क्रिया के दौरान होता है। प्लांट में ही होगा, पौधे में ही होगा और प्लांट में श्वसन क्रिया के दौरान होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो श्वसन की जो क्रिया होती है उसी के दौरान ऐसा होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। श्वसन की क्रिया जो होती है उसी के दौरान ऐसा होता है, यह बात आपको मेरे भाई ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे बी हमारा करेक्ट हो जाएगा और फोटोसिंथेसिस की क्रिया में हम कहेंगे हमारा ऑप्शन नंबर बी ही राइट हो जाएगा। आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन, नाइट्रोजन वगैरह मेरे भाई नहीं लेता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये तो ऑप्शन आपका ऐसे एलिमिनेट हो गया, इतना ही ध्यान रख लीजिए। और जो बने हुए उत्पाद है हमारे, यही तीनों उत्पाद बनकर के आएंगे। कई बार उत्पाद भी पूछता है, इसको अभिकारक कहेंगे, इसको उत्पाद कहते हैं, इसको रिएक्टेंट कहते हैं, इसको प्रोडक्ट कहते हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे।
आगे चलते मेरे भाई, अगला क्वेश्चन हमारे सामने में दे रखा है और ये भी बायोलॉजी के क्वेश्चंस यहां पर दे रखे हैं कि वर्गीकरण की पांच जगत प्रणाली के बारे में आपको पता होगा मेरे भाई कि अगर हम बात करते हैं जीवों का जो क्लासिफिकेशन पांच भागों में किया है वो आर एच विटेकर ने किया है। किसने किया? तो आपको मैंने ये पहली बार भी बताया था, पहले भी बताया था मेरे भाई कि इस आर एच विटेकर पर क्वेश्चंस आता है और आएगा, आपके सामने दिखेगा क्वेश्चंस, और आप सही से नहीं पढ़ोगे तो गलती होगी। तो आर एच विटेकर ने जीवों को कितने भागों में क्लासिफाई किया? तो पांच भागों में क्लासिफाई कर दिया। और पांच जो है ये टर्म आपको आपके जहन में रहना चाहिए। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो मोनेरा की बात करेंगे। सबसे बात करेंगे पहले तो मोनेरा की बात करते हैं। दूसरे की अगर बात करेंगे मेरे भाई तो दूसरा हमारा यहां पर प्रोटिस्टा होगा। तो मोनेरा हो गया, दूसरा हमारा यहां पर प्रोटिस्टा की हम बात करेंगे। और तीसरे की अगर बात करते हैं मेरे भाई तो हम कहेंगे यहां पर एनिमिलिया की हम बात करेंगे। और चौथे की अगर हम बात करते हैं तो चौथा हमारा यहां पर फंगी हो गया। और पांचवे की अगर हम बात करते हैं मेरे भाई तो ये पांचवा जो क्लासिफिकेशन है, मोनेरा हो गया, प्रोटिस्टा हो गया, एनिमिलिया हो गया, फंगी हो गया। इसके बाद मेरे भाई एक और हमारा हो जाएगा जिसको हम लोग प्लांटी कहते हैं, जो कि हमारा प्लांट वगैरह इसी कैटेगरी में आता है, इसको हम लोग प्लांटी कहते हैं। अब यहां पर मामला क्या है मेरे भाई, इसको समझना है कि अगर हम मोनेरा की बात करते हैं, ये मोनेरा सभी से डिफरेंट है। अगर हम इन सभी की अगर बात करते हैं तो ये सभी के सभी हमारे यूकैरियोटिक सेल से बना होता है। ये सभी के सभी किससे बना होता है? एक लाइन में आप जान लीजिए, ये सभी के सभी हमारे यूकैरियोटिक सेल का बना होता है। इस बात को ध्यान रखना, यूकैरियोटिक सेल का जो बना होता है ये कौन होगा? तो कहेंगे ये हमारा सभी के सभी यूकैरियोटिक सेल का बना होता है। और अगर कोई यूकैरियोटिक सेल का बना होता है तो आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर हर चीज डेवलप होता है। इसके अंदर केंद्रक झिल्ली भी डेवलप होगा, इसके अंदर केंद्रक भी डेवलप होगा, इसके अंदर मेरे भाई न्यूक्लियस भी डेवलप होगा, इसके अंदर हम कहेंगे लाइसोसोम भी डेवलप होगा, इसके अंदर हर चीज उपलब्ध होगा मेरे भाई, जिसको हम लोग यूकैरियोटिक सेल के अंतर्गत रखते हैं। तो प्रोटिस्टा की अगर हम बात करते हैं तो प्रोटिस्टा के अंतर्गत रहने वाले जो जीव हैं आपको ध्यान रखना है, जैसे कि हम अमीबा की बात कर लेते हैं, हम युगलिना की बात करते हैं, अमीबा हो गया, युगलिना हो गया, पैरामीशियम की बात करते हैं। और ये क्वेश्चंस मेरे भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। पैरामीशियम की हम बात कर लेते हैं तो अमीबा हो गया, युगलिना हो गया, पैरामीशियम की अगर हम बात कर लेते हैं, ये सभी के सभी हमारे प्रोटिस्टा में आता है। लेकिन अगर मोनेरा की अगर हम बात करते हैं तो ये मोनेरा हमारा प्रोकैरियोट्स में आता है, ये हमारे यूकैरियोटिक में नहीं आता है, ये डिफरेंट है। ये किस में आएगा? तो कहेंगे यहां पर ये प्रोकैरियोटिक सेल से बना हुआ हमारा होता है। ये किससे? तो कहेंगे यहां पर ये हमारा प्रोकैरियोटिक सेल से बना होता है। अगर कोई प्रोकैरियोटिक सेल से बना होता है मेरे भाई तो आपको ध्यान रखना इसमें केंद्रक झिल्ली वगैरह प्रेजेंट नहीं होगा, इसमें केंद्रक झिल्ली भी नहीं होगा। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि जब इसमें केंद्रक झिल्ली नहीं होगा तो हम कह सकते हैं मेरे भाई कि इसमें हमारा केंद्रक भी डेवलप नहीं करता है। तो यहां पर केंद्रक वगैरह का डेवलपमेंट हमारा नहीं होगा, इसलिए हम यहां पर क्रॉस कर देते हैं। केंद्रक झिल्ली भी नहीं होगा तो केंद्रक वगैरह भी नहीं होगा, तो ये हमारा मोनेरा। लेकिन मोनेरा के अंतर्गत जो आने वाले जीव है मेरे भाई, चूंकि क्वेश्चंस कई बार पूछता है तो आपको याद रखना इसमें हमारा साइनोबैक्टीरिया की हम बात करेंगे। किसकी बात करते हैं? तो यहां पर हम साइनोबैक्टीरिया की बात करते हैं। और जो साइनोबैक्टीरिया होता है जिसको आप यहां पर ब्लू ग्रीन अलगी के नाम से भी जानते हो, इसी को ब्लू ग्रीन अलगी भी कहते हैं। और ये जो ब्लू ग्रीन अलगी है मेरे भाई, इसी को हम लोग यहां पर ब्लू ग्रीन अलगी को ही हम लोग नील हरित शैवाल के नाम से भी जानते हैं। इसी को हम लोग नील हरित शैवाल भी कहते हैं, जो कि साइनोबैक्टीरिया होता है। अब यहां पर मामला क्या है मेरे भाई, तो आपको ध्यान रखना, ये जो हमारा अलगी होता है, जो हमारा साइनोबैक्टीरिया की हम बात करेंगे, तो ये हमारे कुछ ऐसे बैक्टीरिया मेरे भाई जो कि हमारा प्रोकैरियोट सेल बना होता है, इसमें केंद्रक वगैरह नहीं होता है। तो क्वेश्चन में कुछ वैसा ही पूछा गया आपसे कि अगर हम लोग ब्लू ग्रीन अलगी, जिसको नील हरित शैवाल कहते हैं, ब्लू ग्रीन हल्गी अलगी को नील हरित शैवाल कहते हैं। अब यहां पर मेरे भाई इसको किस श्रेणी में रखा गया, तो कहेंगे इसको हम लोग यहां पर मोनेरा में रख दिया गया। इसको किस में रखा गया, तो मोनेरा में रख दिया गया। अब करा है कि नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु तथा मीथेन मीथेन उत्पादक आदि जीवाणु को किस जगत में रखा गया है, तो नील हरित सवाल हो गया। नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु की बात अगर करते हैं, जैसे मेरे भाई कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में भाग लेता, मैं उसकी बात करना चाह रहा हूं। साथ ही साथ मेरे भाई मिथेनोजन जीवाणु की बात करते हैं जो मीथेन गैस तैयार करता है हमारा किस रिएक्शंस में, तो एनारोबिक रिएक्शंस की बात करते हैं, जो हमारे यहां पर वायु बायोगैस के अंतर्गत ये हमारा बैक्टीरिया काम करता है। तो ऐसी परिस्थिति में ये सब के सब हमारे किस में रखे गए हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि नाइट्रोजन यौगिकरण हमारा जीवाणु यानी कि नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया की बात करते हैं, या फिर मीथेन गैस का उत्पादन करने वाला जो बैक्टीरिया होता है, इन सभी को मोनेरा ग्रुप में रखा गया है। और जो मोनेरा ग्रुप में रखा गया आदि जीवाणु को किस जगत में रखा गया, क्योंकि मोनेरा में होगा, प्लांटी है, फंगी है, प्रोटिस्टा है, मोनेरा कहीं नहीं दिख रहा है, दूर दूर तक नहीं दिख रहा है। हम कहेंगे उपयुक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई हमारा करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये मोनेरा समूह के अंतर्गत इन सभी को रखा गया। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। फंगी में मेरे भाई सभी कवक शामिल हो जाते हैं, प्लांटी में सभी प्लांट शामिल हो जाएंगे, और प्रोटिस्टा के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया, एक कोशिकीय जीव आपका यूग्लिना हमारा हो जाएगा, अमीबा हो जाएगा, पैरामीशियम वगैरह हमारा यहां पर आ जाता है। बिल्कुल सही बात है मेरे भाई, यहां पर आंसर करेंगे उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ई आपका राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। लेकिन ये सब टर्म जितना बात मैंने आपको बताई याद रखिए, चूंकि क्वेश्चंस कई बार पूछता है। ये वाला क्वेश्चन मेरे भाई टीआरई टू में पूछा गया था कि कौन सा स्तनधारी अंड स्तनधारी कौन सा स्तनधारी अंडा देता है। अब वैसे हम सभी लोग जानते हैं कि स्तनधारी जानवर जो होते हैं वो बच्चा देता है, वो अंडा नहीं देता है। ऐसा हम सभी लोग जानते हैं कि सभी मैमल्स क्या करता है मेरे भाई, तो बच्चा देता है। लेकिन कुछ ऐसे मैमल्स हैं वो अपवाद हैं, वो एक्सेप्शंस है, कुछ ऐसे मैमल्स हैं वो क्या करता है, तो अंडा देता है। तो अंडा देने वाला जो हमारा स्तनधारी होगा वो कौन होता है, तो आपको याद रखना पड़ेगा मेरे भाई। यहां पर हम कहेंगे एकिडना की बात करते हैं, हम किसकी बात करेंगे, तो हम यहां पर एकिडना की बात करते हैं, या फिर किसकी बात करेंगे, तो हम यहां पर प्लेटिपस की बात करते हैं। ये सब हमारे जीव हैं, यहां पर एकिडना हो गया या फिर प्लेटिपस की बात करते हैं। ये दोनों के दोनों क्या है, तो मेरे भाई यहां पर स्तनधारी हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ये दोनों के दोनों मैमल्स हैं, स्तनधारी हैं, लेकिन स्तनधारी होते हुए भी अंडा देता है। स्तनधारी है फिर अंडा देगा, और फिर अंडा से क्या होगा, तो आप जानबे करते हैं कि बच्चा होगा, फिर बच्चा होकर क्या करेगा, कहेंगे उसको वो दूध पिलाता है, फिर इसको ये दूध पिलाता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे।
ये दो मेरे भाई ऐसे जीव हैं जो कि अपवाद है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ये अपवाद है, आपको ध्यान रखना है, अपवाद एक्सेप्शन है, याद रखेंगे। वैसे हम सभी लोग जानते हैं कि सभी मैमल्स क्या करता है, बच्चा देता है, लेकिन एकिडना और प्लेटिपस हमारा क्या करेगा, तो यहां पर अंडा देता है। तो एकिडना प्लेटिपस हमारा कहां पर दे रखा है, तो एक ही ऑप्शन में आपका सी दे रखा है, और हम कहेंगे ये हमारा एकिडना की बात करेंगे और हमारा ये हम कहेंगे यहां पर बच्चा दे, बच्चा नहीं अंडा देता, अंडा से फिर बच्चा होता है। लेकिन अगर बात करते हैं कंगारू की बात करते हैं मेरे भाई, तो ये कंगारू के पास मार्सुपियल पॉच होता है और कंगारू अर्ध विकसित बच्चा देता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये कैसा बच्चा देगा, तो कहेंगे ये अर्ध विकसित बच्चा देता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये अर्ध, वैसे ही कंगारू की बात करेंगे तो कंगारू हमारा मैमल्स है, लेकिन ये अर्ध विकसित बच्चा देता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ये अर्ध विकसित बच्चा देता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ये कैसा, तो कहेंगे अर्ध विकसित बच्चा देता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे, क्योंकि इसके पास मार्सुपियल पॉच होता है और उसी में बच्चे को ग्रो करता है और फिर बच्चा बाहर आता है। इसलिए अर्ध विकसित बच्चा की अगर बात करेंगे तो कंगारू। एकिडना प्लेटिपस की बात करेंगे तो ये ऐसे दो जीव हमारे ऐसे होते हैं जो क्या करता है, तो कहेंगे यहां पर पहले हम कहेंगे अंडा दे देता है, लेकिन स्तनधारी अंडा नहीं देता, इस बात को आप ध्यान रखेंगे, ये एक्सेप्शन अपवाद होता है। आगे चलते हैं। अगला मेरे भाई यहां पर मिलान करने वाला क्वेश्चन और विटामिन की बात कही गई है और बोला गया कि कौन सी विटामिन से हम कहेंगे कौन सा विटामिन से यहां पर विटामिन की कमी से होने वाला जो रोग है उसको पहचानना है, खोजना और आंसर करना है। लेकिन मेरे भाई यहां पर जल्दीबाजी में गलती मत कर देना, क्योंकि विटामिन और उसकी कमी से होने वाले रोग के बारे में कह रहे कि कौन सा नहीं है वो आपसे पूछा गया है। तो मेरे भाई कैल्सीफेरॉल की अगर हम बात करते हैं तो आप एक बात जानते होंगे कि कैल्सीफेरॉल की अगर बात कही गई है यहां पर, तो आपको यह चीज ध्यान रखना है कि यह कैल्सीफेरॉल किसको बोलते हैं, तो विटामिन डी को कहते हैं। विटामिन डी का जो बायोलॉजिकल नाम होता है मेरे भाई उसको कैल्सीफेरॉल कहते हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और आप सभी लोग जानते होंगे कि इस विटामिन डी की कमी से अगर कोई बीमारी होती है किसी को, तो विटामिन डी की कमी से अगर बीमारी होती है तो दो तरह की बीमारी होती है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब विटामिन डी की कमी से अगर होगा तो हड्डी में बीमारी होता है। एक तो बीमारी यहां पर ऑस्टियोपोरोसिस का होता है, एक को हम लोग क्या कहेंगे तो यहां पर ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं, और दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो दूसरा यहां पर ऑस्टियोमलेशिया की हम बात करेंगे, तो दूसरा हमारा ऑस्टियोमलेशिया की हम बात करेंगे और एक हमारा ऑस्टियोपोरोसिस की बात होगी। और ये दोनों के दोनों मेरे भाई यहां पर हड्डी की बीमारी है, ये हमारा बोन डिजीज है, ये हड्डी की बीमारी है, इसमें हड्डी कमजोर हो जाती है, बोन कमजोर हो जाता है, इसलिए हम कहते हैं कि हमारा बोन डिजीज है। और ऐसी स्थिति में कैल्शियम की कमी होती है, याद रखना विटामिन डी की कमी से कैल्शियम में कमी होगी, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे हड्डी में कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम फॉस्फेट होता है और कैल्शियम की कमी होगी तो कैल्शियम देखो यहां पर सी एल लिखा हुआ है, कैल्सी यानी कि कैल्सीफेरॉल के नाम से जानते हैं, विटामिन डी की कमी से यह सब होता है। लेकिन ये डिजीज जो होगा मेरे भाई ये वयस्क में होता है, ये किसमें होगा तो ये क्वेश्चंस कई बार पूछा भी गया है।
ये डिजीज अगर किसी को होता तो वयस्क में होगा, और इसी तरीके से अगर कोई बच्चे होते हैं, उस बच्चे में अगर डिजीज होगा तो उसमें कौन सा होगा, आपको बताना है मेरे भाई कि ये रिकेट्स होता है। बच्चे में अगर डिजीज होगा तो कहेंगे वो रिकेट्स होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ये भी विटामिन डी की कमी से ही होता है। तो मेरे भाई कैल्सीफेरॉल तो हमारा यहां पर कहीं ना कहीं सही है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं। यहां पर हम कहेंगे बोन डिजीज की बात करेंगे, यानी कि पहला स्टेटमेंट अगर हम लोग देख रहे हैं ये कहीं ना कहीं हमारा सही है, हम कहेंगे ऑप्शन नंबर पहला सही है, क्योंकि कौन सा नहीं मैच कर रहा वो आपको बताना है। आगे की बात करते हैं, नियासिन की बात करते हैं मेरे भाई। विटामिन बी थ्री को नियासिन के नाम से हम लोग जानते हैं, और विटामिन बी थ्री जो हमारा नियासिन होगा, इसकी अगर हम बात कर लेते हैं, याद रखना इसका बायोलॉजिकल नाम विटामिन बी थ्री का हमारा नियासिन होता है, और इससे पेलेग्रा होता है, जिसको हम लोग यहां पर चमरदाह के नाम से भी जानते हैं। ये सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर हमारा ये भी सही है। आगे चलते हैं मेरे भाई, राइबोफ्लेविन की बात करते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की अगर बात करते हैं, vitamin B two sorry vitamin B two की अगर बात करते हैं, उसको राइबोफ्लेविन का नाम देते हैं, और विटामिन बी टू का जो बायोलॉजिकल नाम होगा हमारा राइबोफ्लेविन होगा। इससे मेरे भाई बेरी बेरी रोग नहीं होता है। बेरी बेरी रोग किससे होता है? विटामिन बी वन की कमी से होता है, यह बात आपको ध्यान रखना है। अगर हम लोग यहां पर विटामिन बी वन की अगर हम बात करते हैं तो इस विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है, कहेंगे यहां पर विटामिन बी वन की कमी की अगर बात करेंगे तो इसी से हम विटामिन बी वन की कमी, इसका मतलब मेरे भाई हम कहेंगे यहां पर थायमिन की कमी की बात करेंगे, क्योंकि विटामिन बी वन की कमी उसको थायमिन की कमी, चूंकि विटामिन बी वन को हम लोग थायमिन कहते हैं, और विटामिन बी वन की कमी अगर किसी को हो जाती है तो आपको ध्यान रखना है कैसा डिजीज होगा, इसी को हम लोग बेरी बेरी रोग कहते हैं, इसी को हम लोग बेरी बेरी रोग के नाम से जानते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो ये कहां ने कहीं ना कहीं मेरे भाई गलत मैचिंग था, तो कहेंगे गलत वाले को चूज करना था, आंसर करेंगे सी आपका राइट हो जाएगा। वैसे मैं आपको बता देना चाहता हूं कि राइबोफ्लेविन जो विटामिन बी टू होता है ये आपके भैंस के दूध में भी होता है, इस बात को सॉरी ये आपके गाय के दूध में होता है, और गाय के दूध में हम कहेंगे विटामिन कौन होगा, तो कहेंगे यहां पर बी टू भी होता है, इसको राइबोफ्लेविन के नाम से हम लोग जानते हैं। क्वेश्चन पूछता है, एसी नहीं चलेगा क्या? एसी उसी नहीं चलता है, हैं? हो गए की? और देखिए अगला क्वेश्चन मेरे भाई यहां देखते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि न्यूरॉन के कोशा में कार्यों की संख्या सबसे अधिक किसमें होती है? ब्रेन में। मेरे भाई एक बात हम सभी लोग जानते हैं कि न्यूरॉन से ही हम कहते हैं यहां पर हमारा क्या होता है कि जो भी सिग्नल हमारे ब्रेन में पहुंचता है वो न्यूरॉन के माध्यम से पहुंचता है, और ये न्यूरॉन हमारा जो है हम कहेंगे जितने भी एक्टिविटी हमारे बॉडी के अंदर होती है सारे सिग्नल्स को अगर हमारे ब्रेन में पहुंचाती है तो वो न्यूरॉन पहुंचाती है। और न्यूरॉन्स के तीन पार्ट्स होते हैं, डेंड्राइट्स होगा, सेल बॉडी होगा और एक्सॉन का पार्ट्स होता है, आप सभी लोग जानते होंगे।
और मेरे भाई इस क्वेश्चन के अगर आंसर करेंगे तो एक ही लाइन में आप आंसर क्या करेंगे, सबसे अधिक बोला है, सबसे संख्या में सबसे अधिक बोला गया है, तो न्यूरॉन हमारे मस्तिष्क में होगा। इस बात को आप ध्यान रखना। क्वेश्चंस आपके इजी हैं और न्यूरॉन पर कई बार क्वेश्चन इस बार भी आया था, आगे भी आने की संभावना रहती है। जैसे कि हम न्यूरॉन की चलो हम चर्चा कर ही देते हैं, इसमें न्यूरॉन की बात कर देते हैं। अगर मेरे भाई न्यूरॉन की अगर हम बात करते हैं तो न्यूरॉन के तीन पार्ट्स होते हैं। इसमें कितने पार्ट्स होंगे, तो मुख्य रूप से इसके तीन पार्ट्स होते हैं। और तीन पार्ट्स को अगर आप उठा करके देखिएगा तो इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, तो कहेंगे सबसे पहला चीज हमारा डेंड्राइट्स का आएगा। सबसे पहला मेरे भाई यहां पर डेंड्राइट्स आएगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहां पर हमारा सेल बॉडी का आएगा। और तीसरे की अगर हम बात करते हैं मेरे भाई तो थर्ड जो तीसरा हमारा होगा, जिसको हम लोग यहां पर कहेंगे हमारा एक्सॉन का पार्ट होता है। ये कहीं ना कहीं मेरे भाई आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, आपने सुना होगा। ये सब न्यूरॉन के ही पार्ट्स होते हैं। डेंड्राइट्स हो गया, सेल बॉडी हो गया, एक्सॉन हो गया। और डेंड्राइट्स में सबसे पहले संवेदना यही मिलती है, सबसे पहला इंफॉर्मेशन डेंड्राइट्स को मिलता है। तो मेरे भाई आपको ध्यान रखना यहां पर कि सबसे पहले अगर इंफॉर्मेशन अगर किसी को मिलता है तो आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले इंफॉर्मेशन अगर किसी को मिलता है तो वह किसको मिलेगा, क्योंकि यहां पर सबसे पहले इंफॉर्मेशन डेंड्राइट्स को मिलेगा। ये किसको देगा, तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन इसके पास आएगा, ये क्या करेगा मेरे भाई, तो ये आगे ट्रांसफर करेगा और ये सेल बॉडी को देगा। सेल बॉडी के बाद फिर किसमें ट्रांसफर होगा, कहेंगे एक्सॉन में ट्रांसफर होता है। और ऐसे ही हमारा हम कहते हैं कि एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में हम कहते हैं यहां पर क्या, तो कहेंगे यहां पर हम इस तरीके से यहां पर हम कहेंगे कि इंपल्स या फिर हम कहेंगे कोई भी सिग्नल ट्रांसफॉर्मेशन होता है। और एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में अगर जाता है तो अगर क्रॉस करता है एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में अगर जाएगा, वहीं पर मेरे भाई एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन के, अगर एक न्यूरॉन से दो न्यूरॉन, दूसरा न्यूरॉन अगर जुड़ता है तो उसी को हम लोग सिनेप्स कहते हैं। यानी दो न्यूरॉन के जंक्शंस को ही सिनेप्स कहा जाता है। क्वेश्चन इस बार भी आपके एग्जाम में आया था। आगे मैं बता देना चाहता हूं मेरे भाई कि एक बात और आप जान लीजिए, अगर क्वेश्चंस अगर आपसे आपके सामने में आ जाएगा तो आपसे छूटना नहीं चाहिए, आपसे बन जाना चाहिए। सबसे अधिक संख्या में बोला था, इसलिए हम लोग मस्तिष्क यानी कि ब्रेन के साथ जाएंगे और ये ब्रेन में ही सूचना हमारा प्रदान करता है। वैसे अगर आप देखेंगे तो इसका स्ट्रक्चर मेरे भाई बायोलॉजिकली अगर आप स्ट्रक्चर इसका देखना चाहते हैं, इसके न्यूरॉन का जो स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरह से ही होता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। न्यूरॉन के स्ट्रक्चर की अगर आप बात करते हैं मेरे भाई तो न्यूरॉन का स्ट्रक्चर इस तरह से ये पुछड़ी हो जाएगा, टेल वाला पार्ट है, और ये टेल वाला पार्ट जो होता है इसी को हम लोग यहां पर एक्सोन के नाम से जानते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। और इसी में इसकी अगर हम बात करते हैं इसको हम लोग सेल बॉडी कहते हैं, और सेल बॉडी के अंतर्गत ही न्यूक्लियस होता है, और इससे जो बाहर निकला हुआ पार्ट होता है इसको हम लोग डेंड्राइट्स के नाम से जानते हैं। इसको हम लोग डेंड्राइट्स कहते हैं मेरे भाई, ये डेंड्राइट्स होता है। अब मामला क्या है, इसके अंतर्गत और भी चीजें पूछी जाती है कि न्यूरॉन के अंदर मेरे भाई यहां पर माइलिन शीथ वगैरह हमारा प्रेजेंट होता है, और एक माइलिन शीथ और दूसरे माइलिन शीथ के बीच में जो नोड हमारा बनता है उस नोड को हम लोग रेनवियर का नोड कहते हैं। यहां पर नोड बनेगा मेरे भाई, यहां नोड बनेगा, यहां नोड बनेगा, यहां नोड बनेगा, यहां नोड बनेगा। क्वेश्चन पूछा गया है, यहां पर जो नोड बनता है उसको क्या बोलते हैं, तो याद रखना इसको हम लोग रेनवियर का नोड कहते हैं, इसको हम लोग रेनवियर का नोड कहते हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे, चूंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है इसलिए और एक न्यूरॉन से दूसरा न्यूरॉन कनेक्टेड होता है और कहते हैं कि दो न्यूरॉन के जंक्शंस को ही सिनेप्स कहते हैं। बताइए, नहीं बताया, नहीं बताया, ऐसा हो नहीं सकता है। दो न्यूरॉन के जंक्शंस को क्या कहेंगे? तो एक बात ध्यान रखना है, अगर हम लोग यहां पर दो न्यूरॉन के जंक्शंस की अगर हम बात करेंगे तो दो न्यूरॉन के जंक्शंस की अगर हम बात करेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि दो न्यूरॉन के जंक्शंस को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग यहां पर सिनेप्स के नाम से जानते हैं, इसी को हम लोग सिनेप्स कहते हैं, सिनेप्स कहते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे क्योंकि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है और पूछता है। दो न्यूरॉन के जंक्शंस को ही हम लोग सिनेप्स कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। आगे चलते हैं, तो यहां तक मेरे भाई हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी यहां पर काफी कंसेप्चुअली है मेरे भाई कि फेफड़ा में बोला गया है कि अगर रुधिर एवं कोष्ठकीय वायु के बीच में गैसों का विनिमय होता है, अगर मेरे भाई हमारे बॉडी में अगर गैसों का विनिमय, गैस एक्सचेंज अगर करता है तो हमारे बॉडी में गैस एक्सचेंज कहां पर होता है? तो कहेंगे हमारे लंग्स में, फेफड़ा में होता है। लंग्स के किस भाग में होगा? तो कहेंगे लंग्स के एल्वुलाई पर होता है, जिसको कूपिका कहते हैं, जिसको आप नंगी आंखों से नहीं देख सकते हो, जिसको नेकेड आई से आप नहीं देख सकते हो, जिसको देखने के लिए आपको माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और आप सभी लोग मेरे भाई सेशन को लाइक भी कर दीजिए, बाद बाकी आगे हम लोग अगले क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। Sir daily science practice BPSC 4.0 का कब से आएगा? अगस्त के फर्स्ट, फर्स्ट वीक से मिलेगा। आप सभी लोग तैयार रहिए, हम आपकी सेवा में पूरी तरीके से मेरे भाई तैयार हैं। हमारी पूरी टीम कमर कस चुकी है आपके लिए। अगर आप तैयार हैं, हम तैयार हैं, तो मेरे भाई ये मान के चलो कि एक लाख साठ हजार की जो वैकेंसी है, या फिर हमारे बिहार में जितनी भी वैकेंसी है, आगे आप देखेंगे सचिवालय की वैकेंसी है, बिहार पुलिस की वैकेंसी है, दारोगा की वैकेंसी है, जितनी भी एग्जाम की जो भी जहां भी साइंस आपको मिलेगा उस जगह पर मेरे भाई साइंस के लिए मुझे याद करोगे, हम तुम्हारे लिए हमेशा खड़े रहेंगे। बेहतर कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करेंगे, अच्छी क्वालिटी के साथ हम आपको पढ़ाएंगे, जो पढ़ाएंगे वही पढ़ाएंगे जो एग्जाम में पूछता है, क्योंकि हम हमेशा उसी पे टारगेट करते हैं। हमारा हमेशा टू द पॉइंट काम होता है। इस तरह से आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो मेरे से पढ़े होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट नहीं भी होंगे जो मेरे से नहीं पढ़े होंगे, बहुत सारे बच्चे मेरे से फिजिक्स अलग-अलग तरीके से पढ़े होंगे, केमिस्ट्री भी पढ़े होंगे, बायो भी पढ़े होंगे। मैं आपसे बता देना चाहता हूं, कह देना चाहता हूं मेरे भाई, अगर आपको दोबारा अगर मौका मिल रहा है कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को बेहतर करना है तो आपके लिए अखंड ज्योति बैच आया है। आप बिहार के या सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आपसे जुड़िएगा। तीन अगस्त से आपकी क्लासेस चलेगी, धनाधन चलेगी, खतरनाक तरीके से चलेगी, अच्छे मोड में चलेगी, अच्छे कंटेंट अच्छी क्वालिटी आपको पूरी तरीके से हम प्रोवाइड करेंगे। अगर आप तैयार हैं तो एक बार कमेंट सेक्शन में मेरे भाई कमेंट करके जरूर लिखिएगा। अगर थोड़ा भी साइंस में वीक नजर आते हैं, अगर डर लगता है, मुझे याद कीजिए, हम आपके साथ हैं। आपका पूरे तरीके से मेरे भाई हौसला बुलंद रखेंगे। थ्योरी से और क्वेश्चंस करा करके, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करा करके, साथ ही साथ आपके मिसलेनियस क्वेश्चन करा करके हम सब कुछ आपको कराएंगे। Railway के लिए भी, हर चीज के लिए। अजय जी अगर आपको करना है, नाम उसमें अखंड ज्योति बैच लिखा हुआ आप ले लीजिए। आप Railway की तैयारी कर रहे हैं चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लीजिए, हम पढ़ाएंगे ना। क्वेश्चन आपको बनाना है ना, हम कह रहे हैं तो आप करिए उसको, बहुत मजा आएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते मेरे भाई। कौन कौन सब्जेक्ट, कौन कौन, ये मोनिका जी कह रही हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों सब्जेक्ट है। कंप्लीट ऑनलाइन पीडीएफ के माध्यम से क्लासेस चलेगी, एकदम दनादन चलेगी। एनिमेशन वीडियो के साथ क्लासेस चलेगी, एक एक वीडियो दिखाएंगे आपको, एक एक चीज की क्लियरिटी आपके सामने लेकर के आ जाएंगे। लगेगा कि ये क्लासेस करना चाहिए था। अगर आप फंस रहे हैं, मामला कहीं ना कहीं फंस रहा है, तो करना चाहिए आपको। हाँ, तीन अगस्त से क्लासेस है। फी मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया है, बहुत मिनिमम फीस है। आप सोच भी नहीं सकते। आप फिजिक्स को देखिए, अपार सब्जेक्ट, फिजिक्स में बहुत सारा टॉपिक है, केमिस्ट्री में देखिए इतना टॉपिक है, बायोलॉजी में इतना टॉपिक है। इतना मिनिमम फीस कौन लेता है यार, इतना मिनिमम फीस में कौन पढ़ाता है, इतने अच्छे कंटेंट कौन पढ़ाता है। आप जाकर के देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा, फिर दोबारा आप नहीं बोलोगे। नाइन टेंथ वाले स्टूडेंट, सिक्स टू एट वाले स्टूडेंट, वन टू फाइव वाले स्टूडेंट, Railway के किसी एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट, बिहार के किसी एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट, आप सभी लोग अखंड ज्योति बैच से जुड़ करके अपनी तैयारी को मेरे भाई अपने लेवल में पहुंचा सकते हैं। हम आपके साथ हैं, ठीक है। चलिए, और यहां तक तो हम आज करा दिए हैं, लेकिन आगे हम कराते हैं और क्वेश्चंस, लेकिन अभी थोड़ा सा कुछ अर्जेंट काम है जिसकी वजह से हमें अभी निकलना पड़ रहा है। आप लोगों को मेरे भाई मैं बता देना चाहता हूं कि दो अगस्त के बाद, दो अगस्त के बाद ये भाई आपके लिए जान हाजिर कर देगा। थोड़ा दो अगस्त तक हम थोड़ा बिजी हैं किसी काम से लेकर के, और दो अगस्त के बाद अभी देखते होंगे यूट्यूब वगैरह पे बहुत कम आते हैं, क्वेश्चंस का कलेक्शन एकदम बेतोड़ बेजान बेहतरीन आपके लिए लेकर के आएंगे। अभी हम चूंकि किसी कारणवश हमको थोड़ा निकलना पड़ेगा और आगे की क्लासेस आपको कल भी होगी, लेकिन दो अगस्त के बाद हम पूरी तरीके से एक्टिव रहेंगे आपके लिए। जब खोजोगे तब आपके सामने नजर आएंगे, ठीक है। चलिए, और किसी को कुछ कहना है? गुरुजी अठहत्तर मार्क्स चांस है, अठहत्तर मार्क्स है तो होप कर सकते हैं, डिपेंड करेगा कि आपकी कैटेगरी क्या है। देखिए मेरा मानना है कि आप किसी के कहने से आप ये नहीं कह सकते कि हमारे इतने मार्क्स हैं मेरा सिलेक्ट होगा कि नहीं होगा। इसीलिए अगर आपके अंदर थोड़ा भी डिमोटिवेशन है तो उसको निकाल करके फेंक दीजिए बाहर, और आप ये सोचिए कि हम नंबर वन आदमी हैं, अठहत्तर नंबर लाना कम बड़ी बात नहीं है। अगर अठहत्तर मार्क्स आपके हैं तो कुछ पॉजिटिव जरूर होगा, क्योंकि क्वेश्चन ने तो बहुत को फंसाया है, बहुत को रुलाया है। देख करके तो लगा होगा कि सभी क्वेश्चन घोड़ के पी गए हैं, सभी क्वेश्चन बना जाएंगे, गलती छोटी छोटी करवा दिया क्योंकि आप बेसिक लेवल से तैयार नहीं थे इसीलिए, ठीक है।
तो आप सभी तैयार रहिए, हम आप तो कहना चाहते हैं मेरे भाई थ्योरी हो, एमसीक्यू हो, किसी भी माध्यम से जुड़िए ना, आपको कराते हैं ना बेहतरीन तरीके से, आप मेरे साथ करिए, कोई दिक्कत नहीं, किसी बात का टेंशन नहीं है। चलिए आज इस क्लासेस को हम यहीं रोकेंगे, लेकिन जाते जाते हम यही कहेंगे मेरे भाई सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिए, और किसी को कुछ पूछना है तो आप बता सकते हैं। सर मेरा सिक्स टू एट में एटी फाइव आ रहा है, वाह क्या बात है, एटी फाइव आप अच्छे स्कोर में हैं, टेंशन नहीं लीजिए। हम तो ये कहते हैं सेवेंटी प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो आप ठीक ठाक जोन में हैं, आप खराब जोन में नहीं है। आपका सिलेक्शन फिक्स है मेरे भाई, आपका सिलेक्शन होगा। अगर टीआरई थ्री में अगर लकली, हम ऐसा कहते नहीं हैं, आप ये नहीं कहना कि मास्टर वाक्य बोल देगा मेरे भाई, अगर लकली अगर एक आध नंबर से नहीं भी हुआ, टीआरई फोर तुम्हारा इंतजार कर रहा है, तुम्हारी मेहनत तुम्हें रिजल्ट दे के रहेगी। बस तैयार रहना है, हारना नहीं है। जो हिम्मत हार गया बाहर हो गया, हिम्मत नहीं हारना, जिस दिन सिलेक्शन लेकर के रहना, एक एक सीट आपके लिए है, आप मेहनत कीजिएगा, आपका सीट आपको मिलेगा। हाँ मेरे से ही पढ़े होंगे, लगातार सब लोग पढ़े हैं, बहुत लोग क्वेश्चंस बनाए हैं, हमने देखा है मेरे भाई कि एक एक क्लास भी मैंने बेहतरीन तरीके से आपको करवा करके दिया है। और दूसरी क्लासेस नियुक्ति 4.0 भी हम लेकर के आएंगे। नियुक्ति 4.0 में कंप्लीट एमसीक्यू 4000 क्वेश्चंस इस बार करवाएंगे, तहलका मचेगा इस बार यूट्यूब की दुनिया और साथ ही साथ आपके ऐप की दुनिया में। आपको लगेगा कि अगर सिर्फ सर के साथ अगर रह गए तो अगर 80 में 80 लाना है तो 80 में 80 ला सकते हैं, लेकिन मेरे साथ रहना पड़ेगा, मेरे साथ काम करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो चलिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का आप लुत्फ उठा सकते हैं, कब से? 3 अगस्त से, ठीक है। थैंक यू वेरी मच। अभी किसी कारणवश हमको निकलना पड़ रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे भाई, यहां तक हमने करा दिया है। मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में, बहुत बहुत धन्यवाद।